तुम दोनों में से जूता अची तरह पालिश करना किसको आता है? मुझे नहीं आता, इसको बहुत अची तरह आता है, मास्टर है मास्टर तेरा नाम क्या है? बांडिया क्या है? डांडिया बांडिया बांडिया अच्छा डांडिया, डांडिया देख पहले तू जूता पालिश करना सीख, नटवर, इस घर के सारे जूते लाके इसको दे दो, चल मोची, इतने सारे जूते अगर मैं फुटपास पालिश करता, तो इतनी कमाई हो की कि एक अंदर मैं एक नाओ खरी दिलेता, ये लो, ये थ तोड़े सो और पुराने जूते, इन पा हाथ साफ करके अच्छा से पॉलिश करना सीखो, और ने भी देंगे, और कुछ भूते पैडों के साथ चल कर बार गए, जैसे वापेस आजाएंगे, वो भी देंगे अच्छा, ये मजाल, अब तो वक्त गंदर काम करके दिखाता हूँ बटाफाट, ये काम कतम करोगे, तो तुरंट दूसरा काम दूँगा मैं कोई बोतल से निकला हुआ भूत हूँ, कि एक बाद एक काम देते ही जा रहे हो अच्छा, ये बताओ, तुम दोनों में से अच्छी तरह कपड़े धोना किसको आता है एक और का, ये तो मैं हरगीज नहीं करूँगा मैं बहुत अच्छी तरीके स्कपड़े धोता हूँ, इसको बिल्कुल नहीं आता, मैं इसको बिल्कुल सिखा दूँगा नहीं, कपड़े महंगे हैं, जो नहीं जानता वो धोएगा तो कपड़े फट जाएगे, ये काम तो तुमको ही करना पड़ेगा जो भी गाट किदरे एक बात बताओ यहां कि लोगों ने पिछले दो साल से कपड़े नहीं धोए क्या ए, फाल तु बातो में वक्त बरबाद मत करो, बाकी लोग भी अपने कपड़े ला रहे यहां लाने दो लाने दो बुरे घर के कपड़े लाने दो और पोड़ोसने से भी पुचले उनके कपड़े उनको भी लाने दो यह सस्ता अव अच्छा साब उन है इसलिए तनी मजदूरी करवा रहे हो लहेंगा है कि सरकास का तंबू यह नटवार एक बात बताओ किस गर में कितने परिवार रहते हैं 15-16 परिवार तुसको घर के बोलते हैं इसको जिला गोसित क्यों नहीं कर देते हैं काम क्या ने तो तुदे रसी में सुखा दूँगा यह कूरता किस राक्षस का है यह कूरता हमारे बड़े साहब का है मतलब इन राक्षसों में से और भी एक बड़ा राक्षस है नीची अवाज में बात कर यह लोग तो कुछ भी नहीं है असली साब तो वो है मंगल सिंग चोहान गुजरात गया है